की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. हाँ संगत जी, सतगुरु का लाख लाख शुक्राना करते हैं सच्चे पातशाह, जिनकी कृपा से हमारे ये श्वास बीत रहे हैं, ये श्वास हमारे सतगुरु के लेखे लग रहे हैं। सतगुरु के हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें सेवा सिमरन सत्संग की राह दिखाई है। इस ब्रह्म ज्ञान के साथ जोड़कर हमें ये मार्ग दिखाया है और इस मार्ग पर हमें चलाने की शक्ति भी सतगुरु ही दे रहे हैं। ऐसे ही सतगुरु माता जी ने हमें समझाया है कि ज्ञान लेना ही काफ़ी नहीं है, ज्ञान की संभाल करना भी बहुत ज़रूरी है। सेवा सिमरन सत्संग भी जीवन का एक अटूट अंग बन जाना चाहिए। इस निरंकार का आसरा लेते हुए हर पल इसका एहसास करते चले जाना है। ऐसे ही दासी आप जी के चरणों में एक छोटी सी story शेयर करने जा रही है, विचार के रूप में आप जी ये प्रमाण करें। अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। एक बुजुर्ग माता जिंदगी के अंतिम समय में थी। वह बहुत ज़्यादा बीमार थी, अपनी बीमारी से बहुत ही पीड़ित थी। उसकी सबसे बड़ी चिंता यह थी कि वह प्रभु का नाम भी ले रही है, प्रार्थना भी कर रही है, लेकिन प्रभु परमात्मा से, इस निरंकार से उसके मन की लिव नहीं जुड़ पा रही। उसके उनकी कोई भी प्रकार, कोई भी पुकार परमात्मा तक नहीं पहुंच पा रही। उन्हीं दिनों में एक संत उस बुजुर्ग माता को देखने आए। उस बुजुर्ग माता से उस संत, उस बुजुर्ग माता ने उस संत को अपनी सारी बात बताई। तो संत ने कहा, माता तुम चिंता मत करो, परमात्मा हमें नहीं भूलता, हम ही परमात्मा को भूल जाते हैं। हम कभी भी परमात्मा से नहीं टूटते, अगर टूट गए तो बिखर जाएंगे। माता आप दिल से पुकारो, प्रार्थना करो कि हे मेरे प्रभु, मैं तो असमर्थ हूँ पर तू तो समर्थ है। मेरे हाथ छोटे हैं, तुझ तक कैसे फैलाऊं, तेरे हाथ तो अनंत हैं, तू तो विराट है, तू ही मुझे संभाल ले। जो भी माता तेरे अंदर से भाव उमड़ रहे हैं, तेरे मन से भाव निकल रहे हैं, तू सब ये, ये सब भाव इस निरंकार परमात्मा को कह दे। ये सबकी सुनता है, ये सबकी सुन रहा है, बिना कानों के सुनता है, बिना पैरों से चलता है, बिना पेट के खाता है, बिना आंखों से देखता है। ये तो बहुरूपिया कई रूपों में आकर हमें मिलता है।
तो उस माता ने अपनी आंखें बंद की और सच्ची लगन से परमात्मा में, इस निरंकार में डूब गई। उसने महसूस किया कि प्रभु का हाथ उसके सिर पर है, प्रभु बड़े प्यार से उसका सिर सहला रहे हैं। उस माता का मन भाव से भर उठा, उसकी आंखों से टप टप आंसू बहने लगे, उसकी सारी चिंता खुशी में बदल गई। उसने इस निरंकार का धन्यवाद किया और कहा, हे मेरे प्रभु, मैं तो समझती थी तुम मुझे भूल गए हो, तुम्हारा हाथ तो सदा मेरे सिर पर ही था। फिर उसने पास खड़े संत महात्मा को देखा और कहा, मुझे प्रभु से जुड़कर बड़ा आनंद आया। जो हाथ मेरे सिर पर आया था वह हाथ तुम्हारे हाथ जैसा था। संत महात्मा ने कहा, सभी हाथ इस परमपिता निरंकार के ही हैं। जो हाथ इसे पास में मिल जाता है यह वही हाथ इस्तेमाल कर लेता है। इस भुलेखे में मत रहना, यह कहीं से कोई और हाथ लेकर आएगा। सभी हाथ इसी के हाथ हैं, सभी रूप इसी के रूप हैं, सभी नाम इसी के नाम हैं। यह हर जगह है, हर पत्ते में है, हर डाली में है, हर जर्रे में है, हर कण कण में है, हर पत्ते में हंसता है, हर फूल में महकता है। तेरे ही नूर से हर जर्रा चमकता है, हर जान खुदाया तुझसे ही जिंदा है, हर शय पे तुम्हारा ही नाम लिखा मिलता है। वो महात्मा कहने लगे कि जो सतगुरु को जिस भी भाव से इस निरंकार को बुलाता है यह उसी भाव से प्रकट हो जाता है। प्रभु जी मेरे तेरे हाथ हजार, किसी न किसी रूप में दाता तू पाल रहा संसार। ये सारा संसार इसी का ही बनाया हुआ है और ये सारे हाथ इसी के ही हैं, सब कुछ इसी का ही है। तो कहते हैं कि हम हर एक का आदर सत्कार करते चले जाएं और हम जिस भी भाव से इसको बुलाते हैं ये आ जाता है, ये दौड़ा हुआ आ जाता है। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी हमें कितनी आसान सी भक्ति बताई है। सतगुरु माता जी ने कहा है कि आप अगर आशीर्वाद लेना चाहते हैं, अरदास करवाना चाहते हैं, तो आपको मुझ तक आने की भी ज़रूरत नहीं है। आ, जो पास आपके पास महात्मा बैठे हैं, आप ये भी मत देखो कि ये बुजुर्ग हैं, यंग हैं, कि बच्चे हैं, कैसे हैं। आप अपने साथ बैठे महात्मा से भी अगर आशीर्वाद ले लोगे, अगर आप दिल से आशीर्वाद लोगे, दिल से उन्हें नमस्कार करोगे, तो वाकई में ही आपके जो काम आप यहाँ पर करवाने के लिए आओगे वो काम आपका वहीं उस संत महात्मा के आशीर्वाद से ही बन जाएगा। ये सतगुरु माता जी के सारे हाथ सतगुरु माता जी के हैं, सारे रूप सतगुरु माता जी के हैं, सारे नाम सतगुरु माता जी के हैं। सतगुरु माता जी हर एक में विराजमान हैं। लेकिन हमारा भाव ऐसा होना चाहिए कि हमारा अगर अंदर से सच्चा भाव है, सच्ची श्रद्धा है, सच्ची लगन है, अगर उस महात्मा के अंदर हम सतगुरु का रूप देख रहे हैं, सतगुरु को नमस्कार करके हम उनसे अरदास कर रहे हैं, हम उनको देख रहे हैं कि हमारे सतगुरु ही बैठे हैं, ये हमारे सतगुरु ही हैं। अगर हमारे अंदर ऐसी आत्मा और परमात्मा वाली ऐसी लीव लगी हुई है तो कोई भी काम ऐसा नहीं है जो रुक जाएगा, वो काम पूर्ण हो जाएगा। हमें सतगुरु ने इतनी आसान सी भक्ति बता दी है कि आपको कहीं भी दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमें सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज एग्जाम्पल देकर अपने विचारों में समझाते, कहते कि जैसे किसी ने लाइट का कनेक्शन लेना होता है तो वो जो उसके साथ उसको नज़दीक कनेक्शन पड़ता है वो वहीं से ही कनेक्शन लेता है। ये नहीं कि उस कनेक्शन को लेने के लिए वो वहाँ पर जाता है जहाँ से ये कनेक्शन आ रहा है, जहाँ पर ये लाइट बनाई जाती है, बिजली बनाई जाती है। इतनी दूर से वो कनेक्शन नहीं लेगा, वो अपने पास से ही कनेक्शन लेगा। इसी तरह सतगुरु ने हमें ये जो संत महात्मा दिए हैं, ये सतगुरु ने अपने ये संत महात्मा जो दिए हैं, इन्हीं से ही हमें आशीर्वाद लेने के लिए कहा है कि आपको कहीं भी इधर उधर इतनी दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। सतगुरु माता जी ने कहा है मेरे तक आने की ज़रूरत नहीं है, आप इन्हीं संत महात्माओं के चरणों में अगर श्रद्धा भाव से नतमस्तक हो जाते हो तो आपके सारे काम बनते चले जा जाएंगे। लेकिन सतगुरु माता जी ने हमें कहा है कि एक काम के लिए हमने एक ही महात्मा से आशीर्वाद लेना है। जिस तरह हमें एग्जाम्पल भी देकर समझाया कि हम अगर जैसे हम बीमार होते हैं तो आज हमने एक डॉक्टर से उस इलाज इलाज करवा लिया, जो हमें मान लो हम बीमार हैं या हमें खांसी है या हमें कोल्ड लगा हुआ है, तो उसकी हम एक दिन तो एक डॉक्टर के पास दवाई लेने चले जाते हैं और दूसरे दिन दूसरे डॉक्टर के पास चले जाते हैं। नहीं, हमने एक पर ही यकीन करना है, एक पर ही विश्वास रखना है। एक ही डॉक्टर से हम अगर कंटिन्यू हम मेडिसिन लेंगे, दवाई लेंगे तो हमें फ़र्क भी पड़ जाएगा। लेकिन अगर हम डेली डॉक्टर चेंज करते रहेंगे तो हमें फ़र्क भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि हर डॉक्टर अपने हिसाब से दवाई देगा। अपने अपने अलग अलग हिसाब होते हैं, अलग अलग हिसाब से हर कोई अपना ट्रीटमेंट करता है। इसी तरह सतगुरु माता जी ने कहा है कि एक काम के लिए हमने एक ही महात्मा के आगे अरदास करवानी है। ये नहीं आज एक महात्मा से करवा ली, कल दूसरे महात्मा से करवा ली, फिर जो महात्मा वचन दे देते हैं उस वचन को पूरा भी करना होता है। हर संत महात्मा इस सतगुरु निरंकार का ध्यान लगाकर सतगुरु माता जी जैसे उनके अंदर भाव भरते हैं वो उसी हिसाब से उसको आशीर्वाद देते हैं और वचन दे देते हैं कि आप जी चरणामृत पीना या आप जी स्लिप कटवाना या आप जी ऐसे सेवा करना, जो भी उनका वचन आ जाता है तो उसको पूर्ण भी करना होता है। इसलिए सतगुरु माता जी ने कहा है कि एक काम के लिए हमने ओनली एक ही महात्मा से आशीर्वाद लेना है और उस महात्मा का जो भी वचन आ जाए वो पूर्ण जरूर होना है। हमने विश्वास रखना है, हमने उतावलापन नहीं दिखाना। अगर हमारा काम बनने में थोड़ी देरी हो रही है तो उसमें भी हमारी भलाई होगी। इसलिए हम अपना पूर्ण अकीदा रखें, पूर्ण विश्वास रखें। ये सतगुरु सच्चा पातशाह जो भी करेगा ये बहुत अच्छा करेगा। हमारे मन में सिर्फ इसको पाने के लिए ज्ञानी भगत की तरह हमारे मन में भाव होना चाहिए कि हमने सतगुरु निरंकार की भक्ति करते चले जाना है, इतना हमने इसके अंदर डूब जाना है, अपने आप को डुबा लेना है। sampuran hardev vani में शब्द नंबर सोलह में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, निरंकार की धन्यता के जो एहसास में रहता है, ऐसा जन रसना से अपनी धन निरंकार कहता है। निरंकार ही धन्य है, इसने दी ये कंचन काया है, इसने ही बल बख्शा तन में ऐसा रूप सजाया है। निरंकार ही धन्य है, इसके कारण चलता जीवन है, सांसें आती जाती हैं ये दिल है दिल में धड़कन है। निरंकार ही धन्य है, इसने कुल संसार बनाया है, करता धरता आप है, खुद ही सारा खेल रचाया है। गुरु कृपा से निरंकार को जिस जन ने भी जाना है, कहे हरदेव उसी जन ने ही धन्य इसी को माना है। हाँ संगत जी, जिसने भी इस निरंकार को जान लिया है उसने ही इसको धन्य माना है। तभी तो हम कहते हैं Dhan nirankar ji, ये निरंकार धन्य है। साध संगत जी, अगर दासी के मुख से कोई शब्द सही ना निकला हो तो दासी को माफ़ कर देना। दासी सिमरन कराएगी, सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय।
निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.